हाय गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ विंडोज़ का जो control planel है उसके बारे में, लर्न about control panel. तो control planel के अंदर जो है अड़तीस आइटम या ऐप्स होते हैं, तो उसमें मैं वीडियो बना चुका हूँ। तो आज मैं आपको सेकंड वाला दिखा रहा हूँ ऑप्शन ऑटो प्ले। तो ये ऑटो प्ले क्या होता है, तो चलिए सबसे पहले यहाँ देखते हैं। यहाँ पे आपको लिखना होगा कौन, तो ये आपका control planel जो है वो ओपन हो जाएगा। तो इसकी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं मेरी क्लास वन से लेके और एट तक। आज मैं जो बना रहा हूँ ऑटो प्ले के बारे में आपको बताऊँगा क्या चीज़ है और इसकी setting क्या होना चाहिए और किस काम में आती है। तो देखिए, आपने कभी भी देखा होगा अपनी सी डी रोम या मोबाइल फ़ोन अटैच करते हैं आप computer या लैपटॉप से, या पेन ड्राइव करते हैं या सी डी करते हैं या एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव करते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाती है, और देखा होगा आपने। तो उसकी setting ये होती है, यहाँ पे अगर आप इसको अनचेक कर देंगे तो आप जब भी अपनी पेन ड्राइव डालेंगे तो उसका फोल्डर ऑटोमेटिकली ओपन नहीं होगा, आपको यहाँ जाके उसको ओपन करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपने कोई मूवी की डी वी डी डाली उसके अंदर तो वो ऑटो प्ले नहीं चलेगी। तो उसके लिए क्या होगा, आप यहाँ आएंगे, यहाँ सी डी रोम होगी, सी डी रोम को ओपन करेंगे, उसके अंदर फिर जाएंगे, फिर वो आप वीडियो फाइल ढूंढेंगे उसके अंदर, या डी वी डी की जो होती है फाइल या ब्लू रे की जो फाइल होती है वो ढूंढेंगे। उसके बाद आप उस पर डबल क्लिक करेंगे तो वो वी एल सी प्लेयर या मीडिया प्लेयर के ऊपर ओपन होगी। तो ये बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो आपको क्या करना होगा, आप यहाँ जाके इसे चेक करेंगे, अगर नहीं है तो तो अगर आप चाहते हैं ऑटो प्ले ना हो तो आप इसको अनचेक कर देंगे, आप चाहते हैं ऑटो प्ले हो तो आपको ये यहाँ पे इसे चेक करना होगा और यहाँ जाके नीचे कैंसिल और सेव है तो सेव कर देंगे, तो ये आपकी ऑटो प्ले वर्क करेगी। तो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, तो सबसे पहले आप देखेंगे choose what happen when you insert each type of media और डिवाइस। तो क्या क्या मीडिया और डिवाइसेस होती हैं आप यहाँ नीचे आके देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो करा है ये ऑटो प्ले का करा है ऑप्शन। आप जो भी इसमें डालेंगे, रिमूवेबल ड्राइव्स जो होती हैं, जो मैंने आपको बताया, सी डी रोम होती है, फ्लॉपी ड्राइव होती है, पेन ड्राइव होती है, एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव होती है, डी वी डी होती है, ब्लू रे होती है, तो वो ये है। तो आप अगर यहाँ पे चाहते हैं वो ओपन हो जाए तो उसके अंदर जितनी भी फाइल होंगी वो ओपन हो जाएंगी। तो आप क्या चाहते हैं कि ये सिर्फ रिमूवेबल जो ड्राइव है उसकी आप सिर्फ ये चाहते हैं पिक्चर, वीडियो, म्यूज़िक और मिक्स कंटेंट, तो आप इसके साथ इसको भी कर दें तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे होंगे, ये बाय डिफ़ॉल्ट है आ रहा है। तो यहाँ पे लिखा है इंपोर्ट फ़ोटो एंड वीडियो, तो अगर आपने ये कर दिया तो सिर्फ फ़ोटो और वीडियो ओपन होंगी यहाँ पे, और इसमें ये ब्लैंक है, ये बाय डिफ़ॉल्ट है, सब देख सकते हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे है। तो मैंने ये बता दिया आपको। उसके बाद आप आएंगे कैमरा स्टोरेज, तो ये कैमरा का है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इंपोर्ट क्या होता है, वीडियो कैमरा से वीडियो और फ़ोटो ही लेते हैं, तो ये आप यहाँ पे ऑप्शन कर सकते हैं। नहीं, ये बाय डिफ़ॉल्ट है, अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो भी वही आएगा। तो ये आपका मेमोरी का भी, जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे केबल आपकी मोबाइल की तो वो फोल्डर ऑटोमेटिकली ओपन होकर आपके डेस्कटॉप पे आ जाएगा। तो वो आप उसमें देख सकते हैं वीडियो और जो आपका फोल्डर होगा उसके अंदर इमेज का वो ओपन हो जाएगा। ये जो है डीवीडी के लिए, डीवीडी मूवीज़ के लिए, enhance D V D movies, blank D V D और ये डीवीडी ऑडियो जो ऑटो प्ले वर्क करती हैं। जैसे आपने गाने की एम पी थ्री की जैसे पहले आती थी, अब तो खैर सब लोग यूट्यूब वगैरह या गाने डाउनलोड वगैरह करते हैं तो उससे हो जाती है। तो अगर जो सी डी रोम यूज़ कर रहे हैं तो ऑटो प्ले जैसे हम लोग गानों की लेके आते हैं, वो जैसे इंसर्ट करते हैं तो हमारे गाने ऑटोमेटिकली बजना शुरू हो जाते हैं। तो इसमें हम ये सारी चीज़ें ऑप्शन है इसमें कर सकते हैं। ये ब्लू रे का है, Blu ray disc movie, Blu ray disc, तो ये ब्लू रे वगैरह है। तो ये डिवाइस है इसमें, टाइप ऑफ डिवाइस, और ये सीडी है, audio, audio, blank C D, video C D, super video C D जो पहले होती थी, अब तो डीवीडी और ब्लू रे चलते हैं। और ये आ गया आपका सॉफ्टवेयर, ये सॉफ्टवेयर एंड गेम, तो ये उसके लिए, तो सॉफ्टवेयर और गेम की जो सीडी होगी आपकी जैसे डालेंगे तो वो ओपन हो जाती है अपने आप। और ये जो होता है ये डिवाइस है, जैसे मैंने अपना मोबाइल कनेक्ट करा था ये, तो ये आ गया है यहाँ पे। अगर आप चाहते हैं कि इनकी ये जो पूरी setting जो आपने ये करी है ये बाय डिफ़ॉल्ट हो जाए तो आप इसको रीसेट कर देंगे या तो ये देख रहे होंगे जो फ़ोटो और वीडियो आ रहा था वो सब हो गया और ये भी क्लोज़ हो गया। तो आप चाहेंगे तो खाली ये भी रख सकते हैं, ये आपकी इस वक्त ऑटो प्ले वर्क करेगी। अगर आप इसको अनचेक कर देंगे तो वो वर्क नहीं करेगी, तो इसको आप चेक ही रखें और इसको सेव कर दें। तो ये सेव हो गया है यहाँ पे, और मैं आपको फिर से ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए सेव है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसके अंदर सारी क्लासेस वगैरह हैं आप देख सकते हैं जिसके बारे में आप पढ़ना या नॉलेज लेना चाहते हैं। Thank you guys.